Today I solve class eight mathematics chapter five square and square roots का एक्सरसाइज 5.4 का क्वेश्चन नंबर टू से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है कि find the number of digit in the square root of each of the following numbers without any calculation. देखो इसको क्या करना है ना कि आपको find the number of digit in the square roots of each of the following, मतलब इसका स्क्वायर ऑफ रूट बताना है, digit digit in the square of root बताना है। मतलब जब इसका स्क्वायर किए, ठीक है, जब इसका हम स्क्वायर रूट फाइंड किए तो कितने नंबर का होंगे ये आपको बताना है, वो भी बिना कैलकुलेशन किए ही। तो कैसे बनाएंगे, बहुत ही ईजी मेथड है। इसका फॉर्मूला होता है एक ऑड और एक इवन के लिए, जो कि बहुत ईजी होता है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। क्या है, 64 है। क्या है, 64। अब 64 है तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले ना हम ये चेक करेंगे इसमें कितने डिजिट हैं, वन टू, टू है ना। टू मतलब क्या होता है, इवन। तो इवन के लिए क्या होता है, एन बाई टू फार्मूला होता है, जब आपको number of digit square root बताना हो तो, ठीक है। जब आपको फाइंड करना होगा number of digit square root, तो जब इवन, जब इवन रहेगा तो एन बाई टू होगा, जब ऑड रहेगा तो N plus one by two. अभी आपको बातें समझ में नहीं आ रही होगी, आप देखो हम बनाते हैं, आपको समझ में आएगी। सबसे पहले तो यहाँ पर हमने देखा कि जो नंबर है ये क्या है, इवन है, सॉरी क्या है, इवन है, यानी एन का वैल्यू जो है कितना है, टू है, जो कि इवन है। क्या है, इवन है। ओके, इवन नंबर लिख भी सकते हो। ओके, एन का वैल्यू टू है जो कि इवन नंबर है। तो जब इवन रहेगा ना तो लिखेंगे number of, number of digit, number of digit in square root, square root. Okay, क्या होता है फॉर्मूला, एन बाई टू होता है। एन का वैल्यू कितना है, टू, तो टू बाई टू हो जाएगा। इसको डिवाइड करोगे वन टाइम्स, यानी इसका number of digit square root क्या होगा, वन होगा। किसका, सिक्सटी फोर का। बस आपका कंप्लीट आंसर। ओके, तो बहुत ही इजी है, आप सही से बनाओगे ना आराम से इसे बना सकते हो, कोई डाउट दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन इसका देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है one hundred forty four. Okay, one hundred forty four है। अब हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले चेक करेंगे कि ऑड है या इवन है। एन का वैल्यू क्या है, थ्री, इसमें नंबर कितने हैं, थ्री। ये क्या है, एक ऑड नंबर है। क्या है, ऑड नंबर, इसे लिख लेंगे ऑड नंबर। तो फिर हम अपना फॉर्मूला लगाएंगे कि number of, number of digit in square root, square root क्या होगा? जब ऑड रहता है ना, इसका फॉर्मूला होता है n plus one by two. N का वैल्यू क्या है? थ्री, अब प्लस वन, अब by two. N plus one कितना होगा? फोर, फोर बाई टू यानी टू टू जा फोर। इसका आंसर कितना आएगा? टू आएगा। ठीक है, आया समझ में या नहीं आया? आ रहा है ना? चलो थर्ड देखो, थर्ड क्वेश्चन है फोर फोर एट नाइन। यहाँ से एन इक्वल टू कितना है? फोर। ये देखो ये ऑड है कि इवन? इवन है ना, तो इसे लिखेंगे इवन नंबर। क्या है? इवन नंबर है। ओके, तो यहाँ से लिखेंगे number of digit, number of digit in a square, square root क्या हो जाएंगे? फार्मूला होंगे एन बाई टू, एन का वैल्यू फोर डिवाइडेड बाई टू, ये हो गया हमारा टू आंसर। ठीक है, समझ में आया? क्वेश्चन नंबर फोर देखो, फोर क्या है? टू सेवन टू टू ये फाइव। ओके, यहाँ से हमारा एन का जो वैल्यू है वो कितना होगा? एन का वैल्यू फाइव होगा, जो कि क्या है? ऑड नंबर है। क्या है? ऑड नंबर है। ओके, अब देखो नंबर ऑफ डिजिट निकालेंगे, number of digit, number of digit in a square root, square root ये हमारा क्या होगा? एन का वैल्यू फाइव है जो कि ऑड नंबर है, तो ऑड के लिए फार्मूला होता है n plus one by two. N का वैल्यू फाइव पुट करेंगे तो five plus one by two, five plus one यानी six, six by two equal to, इसको डिवाइड करेंगे ये थ्री हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका लास्ट है, आ, क्वेश्चन नंबर टू का फाइव लास्ट है। ये क्या है? Three nine zero six two five. पहले इसमें चेक करेंगे ऑड है या even. One two three four five six, six क्या होते हैं? Even. N equal to six हो गया जो कि इवन नंबर है। क्या है? इवन नंबर है। ओके, अब यहाँ से देखो राइट करेंगे number of, Number of digit, number of digit in square root क्या हो जाएगा formula? N by two, N का वैल्यू क्या है सिक्स और बाई टू, ये डिवाइड कर देंगे थ्री टाइम्स, यानी ये क्या हो गया थ्री। तो इस तरह से आप बहुत ही अच्छे से बता सकते हो। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर चलते हैं। क्वेश्चन थ्री देखते हैं। क्वेश्चन थ्री क्या है देखो, ये है find the square root of the following decimal number. देखो आपको जब क्वेश्चन नंबर वन अच्छे से समझ में आ गया होगा तो डिसमल का स्क्वायर रूट में भी कोई डाउट नहीं आएगा आप लोगों को, बहुत इजी है, बहुत ही सिंपल। सारे वैसा ही करना होता है, बस डिसमल कहाँ लगाना है आपको ये सीखना है। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन है टू पॉइंट फाइव सिक्स। इसका देखो हम क्या करते हैं, सबसे पहले लिखेंगे टू पॉइंट फाइव सिक्स, इधर से राइट साइड से हम क्या करते हैं, इसको ट्विंस करते हैं, जोड़ा लगाते हैं, ठीक है। ये सिंगल टू बच गया। इसके लिए हम क्या करते थे, यहाँ पर दो ऐसा डिजिट रखते हैं जिसको मल्टीपल करें तो इसके बराबर आ जाए यानी इक्वल आ जाए, या उससे स्मॉल हो, छोटा हो, बड़ा नहीं होना चाहिए। तो वन वन करेंगे तो वन होगा। अब यहाँ पर रूल क्या था कि इनमें से जो अंदर वाला होता है टू में से वन को माइनस किया जाता है और इनको वन वन टू को ऐड किया जाता है। उसके बाद यहाँ दो में से एक को यहाँ पर लिखना पड़ता है, ये तो सबको पता है ना, क्वेश्चन नंबर वन किए हो तो पता होगा। उसके बाद देखो डिसमल है ना, तो डिसमल चुपचाप लगा देंगे। डिसमल का कोई मतलब ही नहीं है, आपको सिंपल आ गया होगा स्क्वायर रूट, तो डिसमल में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखो पॉइंट था, हमने पॉइंट लगा दिया। अब फाइव सिक्स दोनों को साथ में नीचे क्या करेंगे, लिख देंगे। तो क्या होगा, अब इसको करेंगे, हमें लाना है वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। कैसे करें तो हो जाएगा। तो सबसे पहले ना हम इसको सिक्स से करके देखते हैं, होगा क्या, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन। ये देखो हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। दो सिक्स में से वन सिक्स को लिख देंगे, यानी हमारा इसका जो स्क्वायर रूट होगा वन पॉइंट सिक्स आपका आंसर। क्वेश्चन टू देखो, क्वेश्चन टू क्या है, सेवन पॉइंट टू नाइन है। अब इनको भी रखेंगे सेवन पॉइंट टू नाइन, इसको यहाँ से जोड़ा लगाएंगे, ये सेवन बच गया। सेवन के लिए क्या करेंगे, दो ऐसा अंक रखेंगे जिसको मल्टीपल करने पर इक्वल हो जाए या उससे छोटा हो। तो थ्री रखेंगे ज़्यादा हो जाएगा ना, टू रखते हैं, टू टू जा फोर, यहाँ दो में से एक टू को लिख लेंगे, यहाँ पर माइनस करेंगे तो ये थ्री हो जाएगा और टू टू को ऐड करेंगे ये फोर हो जाएगा। अब ये टू नाइन को हम यहाँ पर रख देंगे। अब क्या यहाँ रखे कि ये आ जाए, सोचो।
तो यदि हम सेवन रखेंगे ना तो हो जाएगा। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और फोर थर्टी टू। ये देखो दो सेवन में से, हाँ एक बात और, जैसे पॉइंट आया ना, एक अंक के बाद पॉइंट का काम खत्म हो गया तो यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे और ये सेवन है दो सेवन में से एक सेवन लिख देंगे। अभी पूरा पूरा हटा देंगे। ये देखो आंसर। मेरे को ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपने क्वेश्चन नंबर वन सही से किया होगा ना, तो इसमें कोई डाउट आ ही नहीं रहा होगा आप लोगों को। यही है क्वेश्चन। अब इनको देखो, सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव वन एट फोर यहाँ से जुड़ा लगाएंगे, फिफ्टी वन लाना है ना तो सेवन सेवन करेंगे तो हो जाएगा फोर्टी नाइन, और दो सेवन में से वन सेवन को लिखेंगे, पॉइंट है तो पॉइंट, इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये टू आएगा, ऊपर से फोर को नीचे लिख देंगे, सेवन सेवन ये फोर हो गया, फोर्टीन हो गया। अब इसको टू से करेंगे ना, ये पूरा कंप्लीट हमारा कट जाएगा। बहुत सिंपल है। और दो टू में से वन टू को लिख लेंगे, हो गया। इसमें कुछ है ही नहीं, ध्यान से करोगे ना तो कुछ है ही नहीं। अगला देखो इसका फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर क्या है चेक करो, forty two point two five है, ठीक है, forty two point two five. क्या करेंगे, सिक्स से करेंगे क्योंकि सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, दो सिक्स में से एक सिक्स को राइट कर लेंगे, इनको ऐड करेंगे, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, ये सिक्स आ जाएगा। डिसमल है तो डिसमल, टू फाइव को नीचे राइट कर लेंगे। यहाँ क्या रखें, फाइव रखेंगे तो काम हो जाएगा, फाइव टाइम्स में तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये पूरा पूरा कट गया और टू फाइव में से वन फाइव राइट कर लिया, हो गया। अब फाइव देखेंगे, three one three six, three one three six, ये देखो थ्री वन थ्री सिक्स, क्या करेंगे, इसको ऐसे कर लेंगे, आ, फाइव से करेंगे, दो फाइव में से वन फाइव लिखेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ये देखो तो यहाँ से कितना जाएगा, ये आ जाएगा सिक्स आ जाएगा और ये इतना आ जाएगा, फाइव फाइव कितना हो गया टेन। अब इसको क्या करेंगे, दो फाइव के बाद डिसमल है तो डिसमल लगा देंगे, ये सिक्स से करेंगे तो ये पूरा पूरा कंप्लीट कट जाएगा और ये सिक्स टाइम्स। तो हमने देखो कितना इजी मेथड से सारे क्वेश्चन कर दिया। ये कैसे इजी लगा, तो जिन लोगों को क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होगा ना उन्हीं लोगों को इजी लग रहा होगा, जो लोगों को कंप्लीट नहीं है उनको अभी भी कठिन ही लग रहा होगा। तो जिसको अभी अच्छे से समझ में नहीं आया, जाओ क्वेश्चन नंबर वन को अच्छे से देखो, देख लोगे फिर कोई दिक्कत हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर फोर के साथ। तब तक आप लोग इसको प्रैक्टिस करो, जाकर क्वेश्चन नंबर वन को भी देख लेना अच्छे से एक बार फिर से, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री बनाओगे अपने आप डिसमल का बन जाता है, ठीक है।